पलनी पलनी पहाड में स्थित पलनी अरूर मिगो श्री दंड़ युद्धपानी मंदिर प्राचीन काल के श्री मुर्गा मंदिरों में एक हैं पलनी तमिल नाडू के दिंड़ुगल जिले का एक नगर है जो मधरई के उत्तर पश्षिम में सौ किलो मेटर और कौइमबतुर के दक्षिनपूर में सौ किलो मेटर की दूरी पर स्थित हैं सीडियां चड़ कर हम पहाड के उपर का परम पावन मंदिर पहुंचते हैं सीडियां चड़ने से पहले तीर्थी आत्री प्रवेश दुआर के विनाएक मंदिर में प्रार्थना करते हैं विनाएक मंदिर के सामने ही शिव में नाक्षी मंदिर भी हैं प्रार्थना गीतों के गूंज के साथ चंदन और करपूर के खुश्बू से भरी हवा हमें देवत्वा और उच्छ तरिय शांती का अनुभव प्रदान करते हैं स्वर्णिम प्रकाष से चमकने वाला स्वर्ण गुंबच धारन करके पढ़नी मंदिर विराश्ता है सीडियां चड़ने में असमर्त तीर्थ यात्रियों के लिए रज्यू रेल एवं रोपे की सुविधा है मुर्गन की मूर्ती ऐसी नौ विशीली वस्तुओं से बनाई गई हैं जो निश्चित अनुपात में मिश्रण करने पर प्रभावी दवा बन जाती हैं मंदर की वास्तुकला चेरा एवं पांडियर यितियों का मिश्रण है प्रभु मुर्गन की उपासना करने के लिए देश के सभी भागों से लोग पढ़नी आते हैं हिदुंबर स्वामी का मंदर पास के पहाड में है पढ़नी में अनेक मंदिर हैं और उनकी एक सम्रुद्ध संस्कृती और परंपरा है पहाड के उपर से जो मनोरम द्रिश्य है वो आश्षिरे जनक है हर रोज अनेक तीर्थी आतरी आने के कारण पढ़नी एक प्रमुक व्यापार केंदर भी बन गया है यहां आवास की सुविधा मात्र तीन सो रुपए की राशी से उपलब्ध है निकट्टम रेल्वेस सेशन तीन किलोमेटर की दूरी पर पढ़नी रेल्वेस सेशन है और निकट्टम हवाई अड़ा 110 किलोमेटर की दूरी पर कोईंबतोड इंटरनाशनल एपोर्ट है झाल झाल झाल